नमस्कार दोस्तों, जैश्री राम, हर हर महादेव दोस्तों। आज की वीडियो बहुत ज्यादा ग्यान वर्धक और धन प्राप्ती का मूल मंत्र है। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे। आखिर औरत का वह कौन सा अंग बेशर्म होकर दबाने या चूसने से अचानक अपारधन की प्राप्ती होती है। लोग औरत का कौन सा अंग दबा और चूसकर अमीर बन जाते हैं। जो भी मनुष्य औरत का यह अंग दबाता या चूसता है उसके घर में सदा मा लक्षमी का वास रहता है और मा लक्षमी की कृपा सदैव बनी रहती है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बताएंगे औरत का वह कौन सा अंग जिसे हर पुरुष को दबाना या चूसना चाहिए। दोस्तों आपको पता चल ही गया होगा कि आज की वीडियो में हम क्या सीखने जा रहे हैं। दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करें और हर हर महादेव लिखना ना भूलें। साथ ही इस वीडियो को जो लायक और सब्सक्राइब करें। लक्षमी मा उसके घर पर सदा कृपा दृष्टी बनाए रखें। दोस्तों एक बार की बात है एक गाव में शिव नाम का व्यक्ति रहता था। वह अपनी पत्नी से बहुत ज्यादा परेशान था क्यूंकि उसकी पत्नी बात-बात पर हमेशा उसे ताना मारा करती थी। तुम्हारे पास है ही क्या। घर में खाने तक को कुछ नहीं है। दोस्तों उसके घर में बिल्कुल कंगाली छा गई थी। एक भी रुपया नहीं था। और उसके घर में खाने के लिए अन्न का एक दाना तक नहीं था। दोस्तों एक तो घर में खाना नहीं, उपर से पतनी का ताना, वह बहुत परिशान हो गया, उसे समझ नहीं आ रहा था, मैं क्या करूँ, एक दिन की बात है, शिव अपने घर से एक सुनसान रास्ते पर निकल गया, वह उस सुनसान रास्ते पर चल ही रहा था कि उसे एक तपस्या करते हुए दिखाई दिये, वह उनके पास जाकर बैठ गया, जब साधु ने अपना तप खत्म किया, तो शिव उनके सामने रोने लगा, साधु ने शिव से कहा, पुत्र, तुम्हें क्या दिक्कत है, तुम क्यों रो रहे हो, आखिर तुम्हें क्या परिशानी है तप शिव ने साधु महाराज से कहा, हे महाराज, मेरी एक पत्नी है, जो कि मुझे रोजाना ताना मारती है, मैं गरीब हूँ तो मैं क्या करूँ, कितना भी कुछ कर लो, लेकिन धन कमा ही नहीं पाता हूँ, अभी तक एक छोटा सा धन्धा था, वह भी पत्नी के क्लेश की वजह से चौपट हो गया, वह दिन रात मुझसे जगडा करती है, अब तो मैं दाने दाने के लिए परेशान हो गया हूँ, हमारे घर में खाने के लिए कुछ भी नहीं है, इसके अलावा पहनने के लिए बस्त्र भी नहीं है, लेकिन मैं अपनी पत्नी को समझता हूँ, कि वह मुझे ताने ना मारे, मुझसे जगडा ना करे, लेकिन वह बिलकुल भी नहीं मानती, शादू जी, इसी वजह से मैं बहुत ज्यादा परिशान हूँ, इसी वजह से मैं घर छोड़कर यहां आया हूँ, वह सादू जी कहते हैं, रो मत बिटा, मैं तुम्हें ये काम बत चूसता है, उसके घर में कभी भी धन की कमी नहीं रहती है, और ना ही उसके घर में लड़ाई होती है, या जो भी व्यापार करता है, उसमें हमेशा तरक्की होती है, शादू जी ने कहा, अब मैं तुमको औरत का वह अंग बताने जा रहा हूँ, इसे ध्यान से सुनना, और अपने जीवण में इस पर जोर करना, दोस्तों तभी शादूजी महाराज उस आदमी को एक कहानी सुनाते हैं, और बताते हैं, एक नगर में एक किसान रहता था, उसके बहुत सारे खेत थे, जिसपर वहत दिन रात महनत करता था, उसके घर में किसान और उसकी पतनी रहा कर और उसके खेतों में इतनी ज्यादा पैदावार होती थी कि बहुत दिन प्रतिदिन और अमीर होता जा रहा था। वह सभी से बताते हैं कि हमारे नगर में एक किसान और उसकी पत्नी रहते हैं जिन में कभी भी लड़ाई जगडे नहीं होते हैं उन दोनों में आपस में इतना प्रेम है कि मैंने ऐसा अपनी जिन्दगी में कभी भी नहीं देखा। दीपक प्रेम की निशानी होता है जिसके घर में घी का दीपक जलता है उसके घर में सदैव प्रेम बना रहता है और मैं चाहता हूँ कि जो प्रेम किसान और उसकी पत्नी के घर में है वह हमारे पूरे नगर में रहे पती और पत्नी के बीच इसलिए मैं हर घर में दीपक ज लेकिन जैसे ही आधी रात होती है, सभी के घर के दीपक भुझ जाते हैं, लेकिन किसान के घर का दीपक वैसे ही जलता रहता है। तब राजा की पतनी राजा से बोलती है कि जो किसान और उसकी पतनी में प्रेम है, वह किसान की पतनी की वजह से है और इसी वजह से उसके घर में इतना ज्यादा प्रेम है। दोस्तों राजा कहता है किसान समझदार है और राणी कहती है किसान की पतनी समझदार है। दोस्तों इसी तरह कुछ देर चलता रहा राजा कह रहे थे किसान समझदार है। राणी कह रही थी किसान की पतनी समझदार है, इसी बात को लेकर राजा और राणी के बीच काफी जगडा हो गया। इसके बाद राजा कहता है, हम लोगों को जगडा करने की जरूरत नहीं है, क्यों न हम किसान और उसकी पतनी की परीक्षा ले ले। सारा दूद का दूद और पानी का पानी हो जाएगा लडाई करने के बाद इस बात पर राजा और रानी दोनों सहमत हो गए और दोनों की परीक्षा लेने के लिए तयार हो जाते है तब राजा अपने महल में जाता है और और एक सैनिक को बुलाता है सैनिक से बोलता है कि तुम किसान के पास जाओ और जो जो प्रश्ण मैं तुम से बोल रहा हूँ वह तुम किसान को बोल देना सैनिक बोलता है ठीक है महाराज मैनिक राजा की बात सुनकर किसान के पास जाता है उस समय किसान की पत्नी खेतों में गई थी लेकिन किसान की कुछ तबियत ठीक नहीं थी इस वजह से वह खेतों पर नहीं गया था सैनिक किसान के घर पहुंच जाता है और किसान से कहता है मैं राजदर्बार से आया हूँ राजा साहब ने मुझे भेजा है दोस्तों किसान कहता है बताईए मैं आपकी क्या सेवा कर सकता हूँ आप बैट जाएए मैं आपके लिए पानी लेकर आता हूँ तब वह सैनिक बोलता है कि नहीं तुम कुछ भी मतलाओ मैं राजा का सैनिक हूँ बस आपके पास राजा का समाचार लेकर आया हूँ तब किसान कहता है ठीक है, सैनिक, आप मुझे बताओ राजा साहब ने मेरे लिए क्या समाचार भेजा है, सैनिक कहता है, किसान राजा साहब ने ये बोला है कि यदि तुम अपनी पत्टनी को छोड़ देते हो, तो राजा जी आपको बहुत सारे हीरे जवाहरात और साथ में तुम्हारे जमीन से दो गुना ज़ियादा जमीन राजा जी आपको तोफ़े में देंगे। इसके अलावा राज महल का आधा हिस्सा भी आपको दिया जाएगा। लेकिन जो किसान ने जवाब दिया वह सुनने लायक है किसानने कहा, राजा जी अपना पूरा राज महल मुझे क्यों ना दे दे लेकिन मैं अपनी पत्नी को नहीं छोड़ूंगा जाओ और अपने राजा से कह दो किसान ने ऐसा कहा है सैनिक जाता है और राजा को सारी बातें बताता है इस समय राजी वहाँ पर सैनिक की बात सुन रही थी सुनने के बाद राजी ने कहा आपने किसान की तो परीक्षा ले ली लेकिन किसान की पत्नी की परीक्षा नहीं ली है इस तरह से हम कैसे पता कर सकते हैं कि कौन समझदार है इसके बाद राजी ने कहा अब मैं भी किसान की पत्णी की परीक्षा लेना चाहती हूँ जब दोनों की परीक्षा हो जाएगी तब ही पता चलेगा की कौन समझदार है फिर रानी ने भी एक सैनिक बुलाया और कहा की मेरी बात किसान की पत्णी को बोलना और याद रखना ये बात तब ही बताना जब किसान वहाँ पर ना हो सैनिक ने पूछा कि रानी क्या बात बतानी है वह तो बताओ तो रानी ने सैनिक को सारी बात बता दी सैनिक किसान के घर जाता है और उसके घर में आवाज लगाता है तो उसके घर से किसान की पत्नी निकल कर आती है और कहती है क्या हुआ क्यों धिंडोरा पीट रहे हो तो सैनिक ने कहा कि राजमहल से आया हूँ मुझे रानी ने भेजा है किसान की पत्नी ने कहा बताओ किसली आये हो तब सैनिक ने कहा रानी ने बोला है यदि तुम अपने पती किसान को मार देती हो, तो आपको बहुत सारे हीरे जवाहरात रानी आपको देंगी, और साथ में राजमहल का आधा हिस्सा भी आपको मिलेगा, ये बात सुनकर किसान की पतनी तयार हो जाती है, कहती है, ठीक है, यदि मुझे इतना कुछ रानी साहि तो मुझे मन्जूर है मैं अपने पति को मार दूँगी तब सैनिक पूछता है कि रानी को कैसे पता चलेगा कि आपने अपने पति को मार दिया है तब ही किसान की पतनी की बात सुनकर राज महल जाता है। को बलाता है और कहता है कि मैं चाहता हूँ कि मेरे और मेरी पत्नी की वजह से किसान की जान न जाए तुम लोग ऐसा करो उस किसान के घर जाओ और सारी बातें बता दो और उस किसान को बचा लो वरना किसान की पत्नी उसे मार देगी इधर सैनिक किसान के घर जाते हैं और सोच किसान तो मरा पड़ा हुआ है तो सैनिक किसान की पत्नी से बोलते हैं कि तुमको तो किसान को रात में मारने के लिए बोला गया था लेकिन आपने अभी किसान को क्यों मार दिया तब वह किसान की पत्नी बोलती है कि किसान को तो मुझे मारना ही था रात में तो मुझे सिर्फ पाती है और राजा रानी को सारी बाते हैं राजा और रानी किसान की पत्नी को बंदी बना कर लाने के लिए अपने सैनिक से कहते हैं सैनिक जाते हैं किसान की पत्नी को बंदी बना कर ले आते हैं राजा किसान की पत्नी से पूछता है ऐसा तुमने क्यों किया तुम लालची औरत हो तुम्हें पैसों से प्यार है तब ही किसान की पत्नी ने जवाब दिया और बताया कि मुझे तो किसान को पहले ही मारना था वह तो मैं कोई बहाना ढूंड रही थी क्योंकि किसान की आदत बहुत खराब थी वह मेरे साथ बहुत खराब व्यभार किया करता था तो राजा ने कहा ऐसा क्या करता था किसान तो किसान की पत्नी ने जवाब दिया वह मेरे नाक का उपरी हिस्सा अपनी उंगली से हमेशा दबाया करते थे इसके अलावा किसान एक काम और मेरे साथ करता था वह किसान मेरे कान का पिछला हिस्सा अकसर अपनी जीब से स्पर्श किया करता था राजा ने पूछा ये बताओ, जब आप लोग गरीब थे, तब क्या किसान आपके साथ ये काम करता था तो किसान की पत्नी बोलती है नहीं महराज, तब ऐसा नहीं करता था, तब राजा ने कहा, मैं समझ गया कि किसान ऐसा क्यों करता था उसी समय शादुजी ने शिव से पूछा तुम्हें कुछ समझ में आया औरत का कौन सा अंग दबाने तथा चूसने से लोगों को अचानक धन की प्राप्ती होती है तो जिस भी मनुष्य के घर में पैसों की किल्लत है उसे अपनी उंगली से औरत के नाक के उपरी हिस्से को जरूर दबाना चाहिए दोस्तों औरत के नाक के उपरी हिस्से को बहुत शुभ माना जाता है इसी वजह से जो यह काम करता है वो हमेशा धनवान पुरुष बन जाता है दूसरा काम है जो भी पुरुष औरत के कान का पिछला हिस्सा अपने जीब से स्पर्ष करता है उसके किस्मत के द्वार खुल जाते हैं उसे अचानक धन की प्राप्ती होती है ऐसा इसलिए होता है क्योंकि औरत के कान के पिछले हिस्से में माता लक्ष्मी का वास होता है जब आप ऐसा करते हैं तो माता लक्ष्मी आपसे प्रसन्न हो जाता और आपको अपार धन देती है और आपने एक बात तो जरूर सुनी होगी। औरते माता लक्ष्मी का रूप मानी जाती है। इसी वज़ा है इस संसार में जो भी मनुष्य यह दो पवित्र काम करता है। उसका घर धन से भर जाता है जो कि इस कहानी में किसान भी अपनी पत्नी के साथ करता था। लेकिन आप जब भी ऐसा काम करे तब आपको अपनी पत्नी को पूरी बात बता देनी चाहिए। अन्यथा आपके जीवन में इसी तरह अनर्थ भी हो सकता है। तो दोस्तों आज का ज्यान वर्धक वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं।